हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि ऑल ऑफ सडन अचानक सिर में बहुत तेज़ दर्द होना शुरू हो जाता है और अक्सर महिलाओं में जो है ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। दोस्तों, अगर सर दर्द किसी विशेष बीमारी के कारण नहीं हो रहा है तो उसके लिए क्या घरेलू उपचार करना चाहिए? अगर असहनीय दर्द सर में होने लगे तो आपके घर में ही बहुत सारे उपचार हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में इसी बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो छोटे-मोटे कारणों को जान लीजिए कि सिर में दर्द क्यों होता है। जैसे कि आप किसी दवा को लगातार लेने से और उसको अचानक बंद कर देने से सिर में दर्द विकराल रूप धारण करता है। इसलिए दर्द की दवा का सेवन करना या छोड़ना चिकित्सीय परामर्श से ही करें। दूसरा कारण हो सकता है दोस्तों शराब। ज़्यादा मात्रा में तथा बिना पानी के शराब का सेवन करने से सिर दर्द होने लगता है। निकोटीन, तंबाकू सेवन करने के कारणों से भी सिर दर्द होता है। इसका कारण नींद भी है। नियमित एवं पर्याप्त मात्रा में नींद न आने से भी सिर में दर्द होने लगता है। दूसरा है तनाव। तनाव को व्यायाम एवं प्राणायाम द्वारा कम करने का प्रयास करें। ज़्यादा तनाव और चिंता ना करें। पानी, नियमित रूप से पानी पिएं, नियमित रूप से खाएं और अपने अंदर पानी की कमी ना होने दें। दिन में 10 से 12 गिलास पानी जरूर पिएं। नींद के लिए रोज़ाना कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद लें और सुबह जल्दी उठें। मेडिटेशन, रोज़ाना मेडिटेशन और एक्सरसाइज करें। टीवी या कंप्यूटर देखना, लंबे समय तक टीवी या कंप्यूटर ना देखें। सांस लेना, गहरी सांस लें और खाना खाना समय पर जो है खाना खाएं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बता रहा हूं कि सिर दर्द से छुटकारा पाने के घरेलू उपाय क्या हो सकते हैं। पहला तो यह है दोस्तों कि गर्म पानी में पैर डुबाने से सिर दर्द में मिले राहत। पैर को गर्म पानी में डुबा डुबा कर रखने से भी सिर दर्द से राहत मिलती है। पैर को गर्म पानी में डुबाने से सिर की रक्त वाहिनियों में दबाव कम होता है। अगर दर्द ज़्यादा हो तो आप पानी में सरसों का तेल भी मिला सकते हैं। दोस्तों, बर्फ़ की सिकाई सिर दर्द से दिलाए राहत। बर्फ़ की ठंडक सूजन को दूर करती है और सिर के दर्द में इलाज के लिए दवा की तरह काम करता है और कष्ट से आराम मिलता है। इसके अतिरिक्त आप तेल के तेल से चंपी सिर दर्द से दिलाए राहत। तनाव यानी टेंशन, हेडेक आदि के कारण जो है अगर सिर में दर्द हो रहा है तो इसमें जो है सिर में तेल की मालिश करें, ये सिर दर्द का इलाज होता है। ठीक है। फिर अगला ये है घरेलू उपाय में अदरक के उपचार से सिर दर्द से मिले राहत। अदरक के अंदर एसी और B complex vitamin, magnesium, phosphorus, potassium, silicon, sodium, लौह, जस्ता, कैल्शियम और बीटा कैरोटीन आदि का अच्छा स्रोत है। रिसर्च में देखा गया है कि अदरक की प्रोस्टाग्लैंडिन को रक्त वाहिनियों में दर्द और सूजन पैदा करने से रोकने की क्षमता की वजह से यह माइग्रेन पीड़ित व्यक्ति को माइग्रेन के दर्द से राहत दिलाने में सहायक है। अब इस क्वेश्चन है कि इस्तेमाल कैसे करें, तो सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए अदरक के जूस और नींबू के जूस को एक साथ बराबर मात्रा में मिला लें। अब इस मिश्रण को पूरे दिन में एक या दो बार जरूर पिएं, ये दवा की तरह काम करता है। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक चम्मच अदरक के पाउडर में दो चम्मच पानी मिला लें। अब इस पेस्ट को माथे पर कुछ मिनट के लिए लगाकर रखें, ये भी दवा की तरह काम करता है। अदरक के पाउडर या कच्चे अदरक को पानी में उबाल लें, फिर इस पानी से कुछ मिनट तक भाप लेने की कोशिश करें, ये ये भी दवा की तरह काम करता है। सौंठ को बहुत बारीक पीसकर बकरी के दूध में घोलकर नाक के छिद्रों में बूंद बूंद टपका कर और ऊपर सांस नाक से खींचने से सभी तरह के सिर दर्द दूर हो जाते हैं और यह भी जो है दवा दवा की तरह काम करता है। तो दोस्तों देखा आपने अदरक का प्रयोग कैसे करना है सिर दर्द में। फिर है पुदीना सिर दर्द में फ़ायदेमंद। पुदीने में मैगजीन पुदीने में मैग्नीज, तांबा और विटामिन सी एक अच्छा स्रोत है। इसके अलावा यह एंटीऑक्सीडेंट, जीवाणुरोधी, एंटीवायरल आदि गुणों की वजह से भी जाना जाता है। इसमें एनाल्जेसिक प्रभाव होते हैं जो दर्द कम करने में सक्षम होते हैं। यह रक्त प्रवाह में भी सुधार लाता है और तनावग्रस्त मांसपेशियों को शांत करता है। मेथोल और मेंथोन पुदीने के सबसे मुख्य घटकों में से एक हैं जो सिर दर्द के लिए बेहद प्रभावशाली है। इस्तेमाल करने का तरीका इसका है दोस्तों, पुदीने की मुट्ठी भर पत्तियों के जूस को माथे पर कुछ देर लगा कर रखें। इस इस तरह आपके सिर के दर्द का इलाज बहुत ठीक होगा। फिर आगे है दोस्तों, आपके घर में तुलसी के पौधे पाए जाते हैं, तो तुलसी सिर दर्द से दिलाए राहत। तुलसी मांसपेशियों को आराम देने की तरह काम करती है। थकी हुई मांसपेशियों के कारण होने वाले सिर दर्द का इलाज करने में तुलसी बेहद लाभदायक होती है। इसके साथ ही इसमें आराम देने और एनाल्जेसिक के प्रभाव भी मौजूद होते हैं। अब आता है इस्तेमाल करने का तरीका, तुलसी का इस्तेमाल कैसे करें। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए एक कप पानी में सबसे पहले तीन या चार तुलसी की पत्तियों को कुछ मिनट तक उबालने के लिए रख दें। इसमें कुछ मात्रा में शहद भी मिलाकर चाय को आप पी सकते हैं। एक कटोरे को पानी में एक चम्मच तुलसी की पत्तियां या कुछ बूंदें तुलसी के तेल की डाल लें और फिर उस पानी से भाप लेने की कोशिश करें। यह घरेलू नुस्खा दवा की तरह काम करता है। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए कुछ तुलसी की पत्तियों को चबाएं या तुलसी के तेल को किसी आवश्यक तेल के साथ मिलाकर माथे पर मसाज करें। इससे दवा की तरह तुरंत आराम मिलता है। ठीक है दोस्तों, फिर आता है जो है नींबू। आपके घरों में नींबू पाया जाता है। अगर अचानक आपको तेज जो है सिर दर्द होने लगे तो नींबू का इस्तेमाल करना है। नींबू के छिलके को पीसकर सिर पर लेप करने से सिर दर्द की दवा की तरह आराम देता है। नींबू का जो छिलका है उसको पीस करके सिर पर उसका लेपन करें।
बादाम का तेल अगर आपके पास है तो बादाम तेल सिर दर्द से दिलाए आराम। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए बादाम तेल में केसर मिलाकर दिन में तीन बार सूंघने से दर्द कम हो जाएगा। यह कई वैद्यों द्वारा प्रयोग किया गया उत्तम नुस्खा दवा की तरह जो है बिल्कुल काम करता है। फिर आप इसमें लौंग का पेस्ट सिर दर्द से दिलाए राहत, घर में लौंग होती है, सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए लौंग पीसकर हल्का गर्म करके जिस भाग में दर्द हो उसमें लगाएं। सिर दर्द की ये दवा लेने से जल्दी आराम मिलता है। अगर लौंग भी नहीं है तो आपके पास राई होगा, राई का पेस्ट सिर दर्द में लाभकारी। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए राई को पीसकर माथे पर लगाने से सिर दर्द में लाभ मिलता है। अगर राई भी नहीं है, आपके पास नारियल है तो नारियल का मिश्रण सिर दर्द में फ़ायदेमंद। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए नारियल की सूखी गरी 25 ग्राम, मिश्री 25 ग्राम को सूर्य उगने से पहले खाने से सिर दर्द बंद हो जाता है। यह घरेलू नुस्खा दवा की तरह ही काम करता है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर आपको सिर दर्द हो रहा है तो आपको डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। आमतौर पर सिर दर्द को आम बीमारी माना जाता है, लेकिन जब इसके लक्षण जटिल हो जाएं और एक हफ्ते से ज़्यादा दिनों तक सिर दर्द कम नहीं हो रहा है तो डॉक्टर से सलाह लेकर सिर दर्द की दवा लेनी चाहिए। सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए डॉक्टर से बात करना बहुत ही ज़रूरी होता है। बिना डॉक्टर के परामर्श के दोस्तों कोई भी जो है आप कोई भी दवा, दवा कहने का मतलब कोई भी एलोपैथिक दवा का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे, क्योंकि उससे आप साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, उससे आपको जो है दूसरी बीमारियां होने का खतरा हो जाता है। घरेलू उपयोग में तो यह है कि कोई चीज़ अगर नहीं फ़ायदा करता है तो वो आपको नुकसान भी नहीं करेगा, क्योंकि ये सब आयुर्वेदिक हैं और आप इसका लगभग सेवन करते रहते हैं। इसलिए जो है आप सिर दर्द में किसी चिकित्सक की सलाह से ही जो है कोई जो है एलोपैथिक दवा लें, क्योंकि जो सिर दर्द है वो कई प्रकार का होता है। जैसे आपका जो है माइग्रेन है, माइग्रेन के कारण भी जो है सिर दर्द लोगों का होता है और कई जो है तरह की जो बीमारियां होती हैं, क्लस्टर सिर दर्द होता है, तरह तरह के जो है सिर दर्द की बीमारियां हैं, उनके कारण सिर दर्द होता है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ मेरा यह वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको समय समय पर जो है महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती रहें। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।